स्वागत है आपका जीवन उत्साह नियूस पर और आज मैं फिर एक बर लेकर चल रहा हूँ आपको बाबा बालक नाथ मंदिर ट्रस्ट में और जैसे की आप जानते हैं कि चैत्रमाश के मेले शुरू होते हैं और बाबा बालक नाथ मंदिर में शरदालू बहुत दूर दूर यहां पर यात्रियों की सुविधाओं के लिए उनकी स्वक्षा के लिए उनके हर एक समस्या को और वहीं यहां पर आते हैंक्पा को सुक्व में बढने के लिए क्टार मों ने नहीं होते हैंbalance कि व् Southeast दूरूर रहा कुछ Maagam के चलते बहुत आरे जो रहे तो आज हम आपकी चर्चा कराएंगे टेंपल ऑफिसर ओपी लखनपाल जी से और कुछ चर्चा उनसे करेंगे उन्होंने मंदिर को लेकर ट्रस्ट को लेकर जो इनकी जिम्मवारियां रहती हैं क्या तैयारियां की हैं किस तरह से ये व्यवस्ताओं को बहतर बना सकते हैं किस तरह से बहतर बनाएंगे और शर्धालूं के लिए क्या अच्छी सुविधाएं जो देने का प्रयास करता है ट्रस्ट उसमें ये बहतर भूमिका निवाब आएंगे और दूसरी तरह शरधालूनों से जो बहुत दूर से आते हैं बाबाजी की नगरी में यहाँ पर अपनी मनोकामने पूर्ण करने के लिए दर्शों के लिए आते हैं उनसे भी हम कुछ चर्चा करेंगे इस ट्रस्ट के बारे में या मंदिर के बारे में कुछ बाते करेंगे कि वह भी आएं तो पुरी शद्धा से थोड़ी बहुत कमी आगर कही पर रहती भी हैं तो उनको एक्सेप्ट करें और क्योंकि जब हम भगवान के दरबार आते हैं तो सच माइने में हमारी सोच बड़ी पॉजिटिव होनी चाहिए ये बात तो बिल्कुल सच है तो फिर भी उनकी एक्सपेटेशन होती हैं क्योंकि यहां पर वो आते हैं और उनी की बज़ा से ये ट्रस्ट चलता है तो उनकी सुविदाओं के लिए ट्रस्ट को ध्यान रखना आने के लिए और उनसे समझेंगे उनसे जानेंगे क्या विवस्ता हैं उन्होंने इस बार की हैं मंदिर में सरदालों के आने पर आईए आपकी बात कराते हैं टेंपल ऑफिसर ओपी लखन पाल जी से और उनसे हम समझते हैं शरदालों के लिए क्या तैयारियां उन्होंने इस बार की हैं किस तरह से ये मेलों का जो आयोजन हो रहा है लोगों के सुख में ही हो अनन्द में ही हो लोग यहां पर आएं तो बाबाजी के चर्णों में अपना शीष तो नवाएं साथ में हिमाचल प्रदेश के पती एक अच्छा सुखत एहसास लेकर जाएं और उनको ये लगे कि अगली बार भी वो बाबाजी के दर्शनों के लिए अपने परिवार के साथ आएंगे तो चलिए बात कराते हैं आपकी ओपी लखनपाल जी एक बार फिर से सौगत है आपका अजीवन उत्साह निउस पर और है हमेशा ही क्या नई तयारियां की हैं और क्या आपको लगता है कि इस बार आप बहतर से बहतर सुभिदाएं यात्मियों को देने का प्रयास करें सबसे पहले तो मैं देश भी देश में रहने वाले सेवी बाबाजी के भकतों का चैत्रमास के मेलों मैं आने के लिए दास कर्मचारी और बढाएं गए हैं इस वार हमने जो भी कूड़ा करकर जो कुछ भी सफाई के लिए पूरूर्ण परबंद किया गया है इस वार हमने दमपरों को उठाने के लिए पलेसरगाडी को हमने ठेका दिया हुआ है ताकि वो पलेसरगाडी यह तुछ उसक पूरिय जाए सूखा कूड़ा जो हम उसको उठाकर जो कमेटी नगर पंचायत लाई को देंगे जो वह बहां से उसकी सग्रिकेशन करके जो बर्मानों को बेजेंगे तता जो लिकुड है उसके लिए भी उन्होंने कहा कि अगर लिकुड भी है तो भी हमें ही उसको दिये जाए उसकी नहाने के लिए उसकर नहाने के लिए उसकर सकते हैं सचाले के लिए उसका यूज होगा तो हमने वह एक स्कीम जो हो लग तो पाइप डाली हुई है अच्छा लखनपाल जी जैसे इस बार शजालू क्योंकि आ रहे हैं और पूरे देश में क्रोना वाइरस को लेकर बड़ा हाहा कार सा मचा डर सा लोगों के अंदर बैठा हुआ है जहां भी पब्लिक आती है वहां पर इस तरह का डर है तो ट्रस्ट ने अपनी तरब से क्या प्रिकॉशन इस बार रखने का प्यास किया है या क्या प्यारियं किये कि अगर इस तरह की कोई चीज आती है या इस तरह क कोई बात दिखती है तो प्रस किस तरह से अपने आपको लोगों को सुरक्षित करने का प्यास कर रहा है रही जहां तक करोना वाइरस की बात है तो हम समचार पत्रों में पंजार के समार समचार पत्रों में भी यह ख़वर देने वाले हैं कि जो अगर इस बीमारे से ग्रसित है तो क्रिपया वो लोग जो है वो इसमें ना है क्योंकि यहां पर लोगों का अजूम होता है अजारों की संख्यों में लोग लाइनों में लगे होते हैं जिसे कोई आसी अनुवनी वायरिस नहों तो इसके लिए जो है हमने एक समचार पत्र में अनॉसमेंट्स में रखा हुआ समचार पत्रों में इसके बारे में देंगे रखेवल है कि अगर कोई असा ही व्यक्थी पाया जाता है तो उसके लिए लिए टीम होगे मारे पास तो जो हमारी अध्यक्षभ मोदिया ने आयुक्तंहों आयुक्तम तो ょ हमको ािए थे अचा लखन पाजी यहां पर एक सवाल मेरे जहन में आया जो पिछली बार भी बात चली थी के बिकलांगों के लिए दिव्यांगों के लिए एक ट्रैक की बात की गई थी तो क्या इस बार वो मेलों में तैयारी हो पाई है पूरी या अभी उसके अंदर उस बाकी है जो ट्रैक की बात ही उसके लिए पच्चेतर लाख रुपया जो हो रखा गया हो जो जो सेक्टि अमाब आयुक्त मोहदया की ओर से जो हाब वो बेजा गया है जो की बहां से अभी तक मंजूरी परापत नहीं हुए जो ही मंजूरी परापत होते उसको पूरुन कर दिया जाएगा लेकिन तब तक जो है विकलांगा और बृद्धों के लिए मंदर प्रशासन की ओर से विशेष गाड़ी लगाई गई है और उनको जो विशेष दर्श कि हमें यहां पर आते हैं और बाबाजी की नगरी में यह बड़े सवागे की बात है कि लोग बहुत दूर दूर से आते हैं इसके साथ में यहां जो लंगर की विवस्ताएं रहती है कि लोगों को वो लंगर चाही होता है तो ट्रस्ट की तरफ से इस वार लंगर को लेकर क् जाएगा जाएगा जो बाँ पान चाहेंगे उसके साथ जो भी विश्कूट या धू भी विवस्ता होगी दी जाएगी आठ वज़े लेके रात को ग्यारा बैकर के लांगर का आयोजन किया या और जो लाइन में लगे लोग उनको जब तक उन खाननानी खाएंगे तब तक व तो उसको लेकर इस बार आपकी क्या तयारी आपने की है? हमें जो है मन्दर के लिए जो एक करोर कताली रात रुपिया जो तो वो आदियो वीडियो सिस्टम के लिए प्रापत हुआ था जो के मेला से पूरो जो चालू कर दिया जाएगा इसमें जहां तक लाइब आती का है कि लोकल में टो आते से कहा पड़ाइक खाने एक Harold लोकल के माधियम से हमने Time LIVE करना है उसके बारन प्याई किए हो यह और camera शीज जाने है कि मेला से पुरू जाब भूम आती को यह आउडियो वीडियो में क्या चीज़ आप कर रहे हैं? यह आउडियो में आउडियो में आउडियो में प्रसारण के लिए और वीडियो का वीडियो का लाइड प्रोग्राम बताया जाए है यहाँ पर एक लंगर भवन को लेकर बात चल रही है बहुत लंबे समय से लंगर भवन बन रहा था और इस बार पिछली बार भी शायद ही कहा गया था कि लंगर भवन को हम त्यार कर लेंगे अब तक तो क्या इस बार यह नया वाला जो लंगर भवन है क्या ट्रस्टोरा त्यार किया जा चुका है या अभी उसमें कुछ कमिये हैं कुछ खामिये रह चुकी है यह लंगर भवन का ठीक है जो थो भी इसन डेपार्टमेंट को था लंगर भवन जो है वो अंतिम चरण पना है इस बद जो हो पार्किंग की पेवर का काम चलबा वो तक रेवन एक आदे दिन में खतम होने वाला है जहां तक बाकी कारी की बात है इक लिफ्ट लगनी थी अवी पो फो उसमेंक पर ना पहुंचने के वाज़े से लिफ्ट का कारया नहीं हो सका है वो कारया मेलों के दोरहना चला रहेगा जहां तक वे दखाटन कि बाता जैसे मेलओ को लेकर जो तयाई interess रहे हैं उसको लेकर आप क्या कोई विशेष मैसेज अपने जो ठालू यहां पर आ रहे हैं इस से के शांती बिवस्ता, सुरक्षा को लेकर और हर इस चीज को घ्यान में रखा जाए, एक मंदर Olidgari होने के नाते आपको क्या ऐसी चीज़ें लगती हैं जिनको आप चाहते हैं कि ये बाते हमारे यात्रियों की सुविधाओं के लिए बहतर हैं इस बाद सुरक्षा की दिरिस्टी से जो है वो परशाशन द्वारा जो तीन सो पच्ची ओम गार्ड और पुलिस कर्मचारी न्युक्ति ये गये हैं जो चपे चपे पर का तैनात रहेंगे हाथ वेवस्ताओं को देखेंगे सुरक्षा को देखेंगे और इसके अतिरिक जो है आप एक्षा करेंगे कि वो भी हमारे कर्मचारी है उनके साथ अच्छे रूप से मदरुभासार में बात करें जिससे जो है के वेवस्ता बनी रहे तथा हमने इस बार जो मीटिंग अध्यक्षमोदे द्वारा दोनों बजारों के वेपारियों द्वारा की ति उसमें भी य जाएक सब्सक्राइं सब्सक्राइं सुटेया का. सब्सक्राइज और याया रहा गरा सब्सक्राइज से अचीरते मित घ्री प्राइजब्हरत क्वरानिम्स बमिले प्रांड़ में. पाल जी से जिनों ने अपनी सारी बातों को लेकर आपके बीच में चर्चा रखी और दूसरी तरफ मैं जिवनुत्सा न्यूस के माध्यम से भी उन सभी शर्धालों का स्वागत करता हूं और उन से ये आवाहन करता हूं कि ये मंदिर आपका अपना मंदिर है आप यहां पर सारी बेवस्ताइं आपकी अपनी है कुछ जिम्मेवारियां आपको अपनी निखुद निभानी पड़ेंगी कूडे को डस्विन के अंदर डाले बे बजा किसी तरह से बंदरों को इस तरह से प्रशाब न डाले ताकि किसी तरह की वेवस्ता में खराबी हो और आप अगर मंदिर को ट्रस्ट को अगर सपोर्ट करेंगे तो ट्रस्ट आपके लिए और बहतर से बहतर सुभीदाईं देने का प्रयास करेगा महिलाओं का बच्चों का खास का ध्यान रखें और अगर कोई व्यक्ति बीमार है किसी को किस तरह का कोई समस्य है तो वो अपनी precautions से यहां पर अपने आपको संभाल के रखें क्योंकि यहां पर हर तरह की medical facilities भी जैसे की मंदिर ट्रस्ट दोरा दी जाती है अगर किसी तरह की कोई समस्य होती है तो वो यहां पर संपर्क कर सकता है मंदिर में बेवस्ता बनाए रखना हम सब की जिम्मेवारी है और इसके लिए आप सब को एक जिम्मेवारी लेकर यहां पर आना होगा बहुत बहुत धन्यवाद आपका इसी तरह से बने रही है आप हमारे साथ में Thank you very much